असलाम लेकूम आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं पनीर बटर मसाला की रेसिपी बहुत मज़े का फटाफट और टेस्टी यह बनता है बहुत जल्दी बनता है बली मी राइस्ट्रेंट स्टाइल हम आपको आज यह रेसिपी देंगे एक बार बनाईएगा इन्शाल पनीर बटर मसाला बनाने के लिए देखे मैंने यहां पर दो प्यास ली है उनको बिल्कुल फाइन चोप करना है तीन टमाटर है हाइब्रिट के लिए हैं देसी टमाटर बिल्कुल मत लिजिए का मना आपकी जो ग्रेविया कटी जाद हो जाएगी हरी मिर्च कटकी है जूल बटर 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 के लिए दाल मिर्च ली है और इनको भीगो कर रख दिया है ताकि आपकी जोफट हो जाए इन मिर्चों को टमाटर को में एक साथ में ग्राइं करूंगी बिल्कुल पार एक साफ पेस्ट बनाऊंगी और यह 15 पीस है काजू इनको भीगो कर रखना है ताक एक स्पून ताकि हमारे ऑईल के अंदर जो बटर वाला फ्लेवर हो आ जाए और अब हम यह डाल देंगे अपनी ग्रम मसाले इनको 30 सेकंड के लिए हमें इसके साथ पकाना है ताकि अच्छा सा फ्लेवर हमारा मसालो का ऑईल के अंदर आ जाए देखिए सारी चीजे एक मिनट इसके साथ लाइट चा जाए जाता है तब तक हम इसको राइ करेंगे इसका फ्लेवर बहुत मज़क आता है जब बटर के साथ यह पकता है हमारी लेहसून के अंदर लाइट गोल्डन कलर आ चुका है ज्यादा तेज भी नहीं करना है वनना इसके अंदर कड़वा प्याज को लगता चलाता हुआ विल्कुल गोल्डन करना है अच्छे से फाइख करना है और इवनली फाइख करना है इसे बहुत अच्छा फ्लेवर हमारी ग्रेवी के अंदर निकलके आएगा प्याज हमारी गोल्डन हो चुकी है आप देख सकते हैं इस तरह से लाइट सा पि अच्छे बिन जाते हैं अब मैं इसको पांच मिलाट के लिए ढखके बिल्कुल पकाऊंगी ताकि इसका ओईल बिल्कुल सेप्रेट हो जाए और हमारी जो टमाटा का कच्छा पन है वो निकल जाए लेम को थोड़ा सा लोकर दीजिए और इसको ढखके पकाईएगा बिल्कुल टमाटार सौक हो चुके हैं और इसका जो ओईल है बिल्कुल साइप्रेट हो चुका है आप देख सकते हैं अब इसके अदर कुछ मसाले हम डालेंगे आप स्पून में डालते हैं उसके अंदर कश्मीरी लाल मिट्स से बढ़ा अच्छा आता है और बहुत जादा इसके अंदर तीका पन भी नहीं होता है और उसके साथ साथ में डालाएं लासन अदर का पेस्ट हाफ स्पून ही डालना है इन दोनों चीजों को हमें भून लेना है अच्छे तरीके से एक दो मिनट के लिए बिल्कुल भून चुका है और अब मैं इसकंदे डालूँगी चार इस्पून के करीब दही इसको भून देंगे अच्छे से इसके साथ में बहुत जादा इसमें टाइम हमें नहीं लगाना ह अब मैं डालूँ इसके अंदर मलाई आधा कटोरी या 6-7 इस्पून मैंने इसके अंदर मलाई ली है लिए बटर वाली इतनी भी हम ग्रेवी बनाते हैं इसके अंदर मलाई ज़रूर जाती है से त्रेस्ट और कलर एक दम से तेंज हो जाता है बहुत मज़े का आता है क्रीमी क्रीमी इसको पकाएंगे एक दो मिलट इसके साथ में और आप देख सकते हैं इसका कलर एक दम चेंज हो गया है हमारी ग्रेवी का इतना अच्छा कलर आया है लेखिए मलाई की भी बन चुकी है विल्कुल गुंचुका है और हमारा श्यपर हो चुका है अमें एक इस्पून डाल देंगे कसूरी मेथी, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है कसूरी मेथी, जब हम डालते हैं इस तरह की ग्रेवी के साथ, और यह कासी थीक हो चुका है, अब में इसकंदर डालेंगे काजू का पेस्ट, देखी काजू को मैंने पीछ लिया था, और यह कितना स्मूध भिगोने का यहीं फायदा होता है, कि हमारे जो काजू को पेस्ट बहुत स्मूध सा बनता है, क्लेम को यहां पर लो कर दीजिए, और अब में इसकंदर फोड़ा सा एक दुन नट इसको पकाऊंगी, अपने जार के अंदर पानी लेके हम इसको खांगाल के इसकंद हो जाती है, फटपट जैसे मसाले भूनते हैं इसी तरह से थोड़ सी वस हमें अपनी प्रेपरेशन करनी होती है, और बहुत मज़े का फटपट और बहुत जल्दी मिनने वाला यह पनीर की ऐसी रैसीपी है, बहुत चरपटी सी और डिफ्रेंट सी, कि आप एक बार बनाए अधर करीब एक कप में यहां पर पानी डालना है और फ्लेम को कर देना है बिल्कुल लो और इसका जो पानी हमने डाला है इसका कच्छा अपन वगारा हमें पकाना है और इस ग्रेवी को बिल्कुल सैट करना है पांच मिनट ढखके पकाएंगे और तब तक हम अपना पनीर लेते हैं मेरे पनीर बटर मसाला एक का है को अब जब तक ग्रेवी हुती है हम अब some पनी पर DNI few को थोड़ साहीर रखना है में यह पर बटर डाला है और भडर को मैल्ट नहीं होने देना है है आप यहाँ पर अगर बटर यहां पर हमें बहुत हाई रखना है और देखें हमें अपनी पनीर को ना तो पकाना है ना इसके अंदर कलेल लाना है सिर्फ एक अच्छा सा फ्लेवर लेकर आना है अब यहां पर डालेंगे तूरियन कट अद्रक और हरीमेश हमने जो काटके रखी थी अच्छे से इसको बस कैसे टोस करना है अब हमें डालना है इस पर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिस पाउडर थोड़ा सा हंडी पाउडर और बहुत थोड़ा सा नमत सिर्फ यह चीज़े इसके ऊपर डालनी है तॉस करना है या इस तरह से हलकेल के हाथों से हम इसको प्राइब कर लेंगे बड़ा अच्छा फ्लेवर और कलर इस तरह हमारे पनीर के अंदर आ जाता है प्लेम को बहुत हाई रखना है ताकि हमारा पनीर जो है वह पानी न दाने हमारे चीनी के सिर्फ एक मिनट के लिए इसको ढख देंगे आप हमारे ग्रेवी का टैक्टर देख सकते हैं कितनी मिंटों में फटटपट हमारा मज़ेदार सा यह बटर मसाला पनीर बटर मसाला रेस्ट्राइन स्टाइल बनके रेडी है नमक मिर्च आप अपने हिसा याद रखिएगा अपने बहुत ख्याल रखिएगा अल्ला हाफीज